Hello friends, कैसे हैं आप लोग? फ्रेंड्स, आज से हम आपको oxford junior English Grammar बताएंगे। तो फ्रेंड्स, इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में आने वाले घंटे के निशान को दबा दीजिए, जिससे मेरे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंचे। तो फ्रेंड्स, चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे चैप्टर नंबर वन जो है oxford junior English Grammar में parts of speech है, ठीक है। तो यहाँ पे चलिए हम इसे देख लेते हैं। इसका हमने डिफिनेशन लिखा है parts of speech का कि इंग्लिश लैंग्वेज के जितने भी शब्द हैं उन्हें वाक्यों में कार्य एवं प्रयोग के विचार से आठ भागों में बांटा गया है। उनमें से प्रत्येक भाग को parts of speech कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Parts of speech. अब इसे समझ लीजिए, इंग्लिश भाषा में जितने भी शब्द हैं, ठीक है, इंग्लिश भाषा में जितने भी शब्द हैं उसका किस वाक्य में वाक्य बना करके, यानी एक जितने भी शब्द हैं उन्हें वाक्य बना करके किस कार्य में कि, किस वाक्य का प्रयोग होगा, कहाँ उसका प्रयोग होगा, किस कार्य में उसका प्रयोग होगा, उन दोनों के आधार पर उसे आठ भागों में बांटा है, ठीक है। उन्हीं आठ भागों को parts of speech कहते हैं, यानी उन्हीं आठ भागों में से प्रत्येक भाग को parts of speech कहते हैं, ठीक है, समझ गए। उसके बाद है हमने यहाँ पे लिखा है types of parts of speech. क्या है types of parts of speech? तो यहाँ पे जो दिया गया हमने लिखा है कि नाउन मीन्स संज्ञा, प्रोनाउन का सर्वनाम, एडजेक्टिव का विशेषण, वर्ब का क्रिया, एडवर्ब का क्रिया विशेषण, प्रीपोजिशन का संबंध बोधक अवयव और कंजक्शन का समुच्चय बोधक अवयव और इंटरजेक्शन का विस्मयादि बोधक, ठीक है, अवयव। उसके बाद है हमने पहला भाग का परिभाषा लिखा है कि what is noun, यानी नाउन किसे कहते हैं, ठीक है। किसी व्यक्ति वस्तु, किसी व्यक्ति वस्तु स्थान जानवर विचार या भाव के नाम को नाउन कहते हैं, ठीक है। किसी व्यक्ति वस्तु स्थान जानवर विचार या भाव के नाम को नाउन कहते हैं, यानी दुनिया में जितने भी नाम है उसे ही नाउन कहते हैं। A noun is the name of a person, things, place, animal, feeling और idea. A noun is the name, a noun, ठीक है, a noun is the name of a noun उस नाम को कहते हैं, या नाउन उस नाम को कहते हैं। अब मान लीजिए यहाँ पे है नाउन एक नाम है, ऐसे भी कह सकते हो नाउन एक नाम है किसका? Person, things, place, animal, feeling और आइडिया का, ठीक है। Noun, a noun is the name, ठीक है, नाउन एक नाम है ऑफ ए किसका? पर्सन यानी व्यक्ति, थिंग्स वस्तु, प्लेस स्थान और एनिमल जानवर, फीलिंग विचार या भाव आइडिया, ठीक है।
का नाम है। तो अब आप एग्जाम्पल में देख लीजिए, ऑल द मीनिंग वर्ड यानी दुनिया में जितने भी वर्ड है उसे भी नाउन कहते हैं। ऑल नेम यानी ऑल नेम जो कि दुनिया के जितने भी नाम है वो भी नाउन ही है। उसके बाद है व्हाट इज प्रोनाउन. वह शब्द जो किसी नाउन के बदले में प्रयुक्त होता है प्रोनाउन कहा जाता है। तो इसका जो इंग्लिश में है ए वर्ड, वह शब्द इंस्टेड ऑफ, ठीक है, इंस्टेड ऑफ, ठीक है, इंस्टेड यानी बदले में प्रयुक्त होता है ए नाउन, किसके, नाउन के, नाउन के बदले में प्रयुक्त होता है। यहाँ पे ए वर्ड वह शब्द, ठीक है, यूज्ड जो किसी ऑफ ए नाउन, ठीक है, इंस्टेड ऑफ ए नाउन जो किसी नाउन के बदले में प्रयुक्त होता है। ए वर्ड वह शब्द जो किसी used instead of a noun जो नाउन के बदले में प्रयुक्त होता है इज कॉल्ड प्रोनाउन, प्रोनाउन कहा जाता है। उसके बाद इसका जो एग्जाम्पल हमने लिया है, राम इज माय फ्रेंड। अब यहाँ पे देखिए हम अपना नाम भी कह सकते हैं, मान लीजिए राम मेरा दोस्त है, ठीक है, राम मेरा दोस्त है। यहाँ पे जहाँ पे मेरा लगा हुआ है वहाँ पे हम अपना नाम भी दे सकते हैं, ठीक है, लेकिन हम वहाँ पे अपना नाम नहीं दे, नहीं दे करके हमने माय का प्रयोग किया जो कि मेरा नाम, मान लीजिए किसी का नाम जो है वो नाउन के अंतर्गत आता है और नाउन के बदले में यहाँ पे देखिए माय लगाए हैं, इसलिए माय जो है वो हो गया प्रोनाउन, ठीक है। उसके बाद है Ram reads in my class, Ram मेरे क्लास में पढ़ता है, ठीक है। यहाँ पर भी माय जो है वो किसी नाउन यानी किसी नाम के बदले में प्रयुक्त हुआ है। राम मेरे यानी मेरे नाम के बदले में वहाँ पे माय प्रयुक्त हुआ है, इसलिए माय जो है वो प्रोनाउन हो जाएगा। चलिए एडजेक्टिव देख लेते हैं। यहाँ पे व्हाट इज एडजेक्टिव, वह शब्द जो किसी नाउन या प्रोनाउन का विशेषता बताता है, जो नाउन और प्रोनाउन दोनों का, दोनों का विशेषता बताता है, ठीक है। A word use to add something to the meaning of a noun और pronoun is called as adjective. तो यहाँ पे ए वर्ड वह शब्द use to add something, use to add something to the meaning, ठीक है, टू द मीनिंग जो विशेषता बताता है किसका, ऑफ ए नाउन और प्रोनाउन, यानी नाउन और प्रोनाउन का, is called adjective, as is called as adjective.
तो यहाँ पे देखिए एग्जाम्पल में दिया गया, I have red pen, I have red pen, मेरे पास लाल कलम है। हमने कलम का विशेषता बताया, मेरे पास कैसा कलम है तो लाल कलम है। यहाँ पे रेड जो हो जाएगा वो हो जाएगा adjective. I have no pens, यहाँ पर भी विशेषता है कि नो पेन्स, यहाँ पे मेरे पास कलम नहीं है, ये एक विशेषता है कि मेरे पास कलम नहीं है, तो नो जो है वो हो जाएगा एडजेक्टिव। उसके बाद है वर्ब। तो यहाँ पे देखिए व्हाट इज वर्ब. वर्ब वह शब्द है जिससे किसी के कार्य, व्यापार, अधिकार, संबंध या अवस्था का बोध होता है। ठीक है, वर्ब वह शब्द है जिससे किसी के कार्य, व्यापार, अधिकार, संबंध या अवस्था का बोध होता है। ठीक है, उसे ही वर्ब कहते हैं। यहाँ पे जो है इसका इंग्लिश में दिया गया है, फिर भी इसे समझ लीजिए। वर्ब वह शब्द है जिससे किसी के कार्य, व्यापार, यानी जो कोई कार्य व्यापार करता है उसके नाम, अधिकार, जो मान लीजिए मेरा स्टूडेंट है, मैं अपनी पद पर हूँ, मेरा अधिकार है, मैं स्टूडेंट हूँ, संबंध या अवस्था, किसी के साथ संबंध, अवस्था का बोध कराता है, का बोध कराता है। A verb is a word, verb वह शब्द है which denotes an action, which denotes an denotes, यहाँ पे विच डिनोटेज, इसे तोड़िए, विच डिनोटेज, जिससे जि, जो बोध कराता है, विच डिनोटेज किसका, एन एक्शन कार्य व्यापार का, पोसेशन अधिकार का, रिलेशन संबंध का, और या और ए स्टेट अवस्था का, बीइंग बोध कराता है। ठीक है, उसके बाद है एग्जाम्पल में यहाँ पे देखिए चिल्ड्रन प्ले, चिल्ड्रन प्ले, बच्चे खेलते हैं, बच्चे खेलते हैं। यहाँ पे बच्चा का अधिकार है कि वो खेलेगा। सीता is ill, Sita बीमार है। आई हैव ए कार, मेरे पास एक कार है। ठीक है, इसी तरह से ये सभी है। तो चलिए हम आगे एडवर्ब पढ़ते हैं। यहाँ पे है, उसके बाद है adverb. What is adverb? Adverb वह शब्द है जो किसी वर्ब, एडजेक्टिव या दूसरे एडवर्ब का विशेषता बताता है। यहाँ पे देखिए दूसरे एडवर्ब का भी विशेषता बताता है। यहाँ पे वर्ब, एडजेक्टिव और दूसरे एडवर्ब का विशेषता बताता है। ठीक है, तो यहाँ पे जो है एन एडवर्ब, यहाँ पे वर्ड जो है वो छुपा हुआ है, एन एडवर्ब, एडवर्ब वह शब्द है, ठीक है, क्वालिफाइज, क्वालिफाइज जो विशेषता बताता है, ठीक है, किसका, यहाँ पे देखिए जो विशेषता बताता है किसका, ए वर्ब, ठीक है, ए वर्ब क्रिया का, एन एडजेक्टिव यानी एडजेक्टिव का, और अनदर एडवर्ब यानी दूसरे एडवर्ब का, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखिए स्लोली कैसे, यानी स्लोली धीरे धीरे, ये जो है <clears throat> वर्ब एडजेक्टिव दोनों का जो है विशेषता बताता है, ठीक है, धीरे धीरे। अब मान लीजिए कोई कार्य करता है, कैसे, धीरे धीरे। अब मान लीजिए केयरफुली, ब्यूटीफुली, ये सभी जो है वो clearly, quickly, loudly, sadly, hell, hardly, ठीक है, ये सभी जो है एडवर्ब के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। उसके बाद है व्हाट इज प्रीपोजिशन, ठीक है, व्हाट इज प्रीपोजिशन. प्रीपोजिशन वह शब्द है जो किसी नाउन या प्रोनाउन के पहले आकर उसे नाउन या प्रोनाउन का संबंध, उस नाउन या प्रोनाउन का संबंध यहाँ पे जो है उस होता, उस नाउन या प्रोनाउन का संबंध वाक्य में प्रयुक्त किसी अन्य यानी ऑब्जेक्ट यानी शब्द या शब्दों से कराता है, वो यानी सेंटेंस में जो ऑब्जेक्ट होता है उससे कराता है, ठीक है, यानी दूसरे शब्द से कराता है। ये जो प्रीपोजिशन है वो किसी वाक्य में नाउन, अगर नाउन या प्रोनाउन हो तो उसके पहले आकर के उस वाक्य में किसी दूसरे शब्द से उसका रिलेशन कराता है, यानी उसका संबंध कराता है। तो यहाँ पे देखिए उसे इंग्लिश में क्या दिया गया है, a preposition is a word, preposition वह शब्द है प्लेस्ड बिफोर, ठीक है, प्लेस्ड बिफोर ए नाउन और ए प्रोनाउन, ठीक है, जो किसी नाउन या प्रोनाउन के पहले आकर to show its relation, to show its relation, उसका संबंध, ठीक है, some other word in the sentence, कुछ दूसरे वाक्यों से अन्य शब्द या शब्दों यानी अन्य शब्द या शब्दों से कराता है, सेंटेंस में दूसरे वा-, दूसरे शब्द या शब्दों से कराता है। A preposition is a word placed before a noun और a pronoun to show its relation to, to some other word in the sentence. उसके बाद एग्जाम्पल दिया गया है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए क्या दिया गया, सम इंपॉर्टेंट प्रीपोजिशन, ठीक है, यहाँ पे, यहाँ पे सम इंपॉर्टेंट प्रीपोजिशन, तो यहाँ पे इन मिस में ये सभी जो है ये प्रीपोजिशन है, आप इसे याद कर लीजिए, फिर आपको बहुत मदद मिलेगी, ठीक है। इन मिस में, इनटू मिस में, ऑन मिस पर, एट मिस में पर, टू की, टू मिस की ओर, विथ मिस के साथ, विदाउट मिस के बिना, ऑफ मिस का की के, अमोंग मिस के बीच, बिटवीन के, बिटवीन मिस के बिना, अंडर मिस नीचे, ओवर मिस के बाद, बिफोर मिस के पहले, फोर यानी के लिए, अप मिस ऊपर, ठीक है। चलिए इससे आगे देखते हैं। तो बिलो यहाँ पे है, बिलो के, बिलो मिस के नीचे, नियर मिस के पास, आफ्टर मिस के बाद, सिंस मिस से, फ्रॉम मिस से, ड्यूरिंग मिस के समय, यहाँ पे आफ्टर मिस के बाद है, ड्यूरिंग मिस के समय, by means B Y by means के द्वारा, बिहाइंड मिस के पीछे, टुवर्ड मिस की तरफ, अबाउट मिस के बारे में, टिल मिस तक, अनटिल मिस तक, ठीक है। उसके बाद है व्हाट इज कंजक्शन, ठीक है, व्हाट इज कंजक्शन, ठीक है, व्हाट इज कंजक्शन. कंजक्शन वह शब्द है जो शब्द या शब्दों या जो शब्द सब, शब्दों या शब्द समूहों, वाक्यांशों या उपवाक्यांशों का वा उपवाक्यों या वाक्यों को जोड़ता है, वाक्यांशों, उपवाक्यों या वाक्यों को जोड़ता है, ठीक है। कंजक्शन ऐसा शब्द है जो शब्द यानी शब्दों को यानी ढेर सारी शब्दों को जोड़ता है, या शब्द समूह यानी ढेर सारी पूरे समूह को जोड़ता है, या किसी वाक्यांशों को जोड़ता है, या उपवाक्यों को जोड़ता है। इसी तरह के शब्द को कंजक्शन कहते हैं। A conjunction is a word, conjunction वह शब्द है, a conjunction is a word, ठीक है, कंजक्शन वह शब्द है यूज टू ज्वाइन, जो जोड़ता है किसे, वर्ड्स यानी शब्दों, परचेज, वाक्यांशों, कैल्यूलस, ठीक है, उपवाक्यों या उपवाक्यों को, और सेंटेंसेज, कैल्यूलस मीन्स उपवाक्यों और, और सेंटेंसों को, सेंटेंसेज टुगेदर, ठीक है, को जोड़ता है, ठीक है। उसके बाद इसका जो एग्जाम्पल दिया गया है, एग्जाम्पल मीन्स हो गया एंड, यानी दो शब्दों को, मान लीजिए राम एंड श्याम, तो इसके बीच में क्या आ जाता है, एंड आ जाता है, जिसे जो दो शब्द, दो शब्दों को जोड़ता है, ठीक है। बट अब मान लीजिए राम इज ए बॉय, ठीक है, राम इज ए बॉय, यहाँ पे बट अगर लगा दें और Sita is a girl, Ram is a boy but Sita is a girl, Ram एक लड़का है लेकिन सीता एक लड़की है, ठीक है, इस और इसी तरह से है। उसके बाद है इंटरजेक्शन का परिभाषा। इंटरजेक्शन है, इंटरजेक्शन वह शब्द है जिससे आकस्मिक प्रसन्नता, दुख, आश्चर्य या मन का कोई अन्य भाव व्यक्त होता है। इंटरजेक्शन के अंतर्गत अंतर्गत यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए क्या कहा जा रहा है। इंटरजेक्शन के अंतर्गत जो है आपको जिससे इंटरजेक्शन के अंतर्गत आकस्मिक प्रसन्नता, जो अचानक प्रसन्नता होती है, दुख, आकस्मिक प्रसन्नता जो अचानक दुख हो जाता है, आश्चर्य यानी अचानक आश्चर्य हो गया, मन का कोई मन का कोई अन्य भाव व्यक्त हो जाता है, तो जो आकस्मिक हो, बिना पता किए हो जाए, उसे ही क्या कहा जाता है, इंटरजेक्शन कहा जाता है। ठीक है, इंटरजेक्शन वह शब्द है जिससे आकस्मिक प्रसन्नता, दुख, आश्चर्य या मन का कोई भाव, अन्य भाव प्रकट होता है। ठीक है, an interjection is a word, interjection वह शब्द है विच एक्सप्रेसेज, जिससे आकस्मिक सम सडन फीलिंग और इमोशंस, ठीक है, जिससे कोई भी प्रसन्नता, दुख, आश्चर्य या मन का कोई भाव प्रकट होता है। ठीक है, ये सबसे छोटा है, शॉर्ट में हम बना दिए। उसके बाद है एग्जाम्पल में देखिए, आह, ठीक है, ए एच, आह, हा, है, हेलो, ए, ए जी, अचानक हम कह देते हैं कि हेलो, ओ, ये भी मान लीजिए कोई काम कर दिए, गलत काम हो गया, यानी काम मान लीजिए कोई खोट हो गई, तो हम कहते हैं ओह यार ये हमने क्या कर दिया। उसके बाद उस, ये भी कहीं कभी कर सकते हैं। अब मान लीजिए कोई बक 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 कर रहा है, कोई बहुत बोल रहा है, उसे हम कहते हैं उस चुप हो जा, अलास अलास है, तो इन सबों का प्रयोग हम कर देते हैं। तो फ्रेंड्स हम आपको अगले वीडियो में आपको बताएंगे कि हमने आपको parts of speech के आठों भेद बता दिए हैं। अब आठ parts of speech का आठों भेद में से पहला नाउन का अगले वीडियो में आपको हम पूरी तरह से डिटेल बताएंगे। अब मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स। अभी बाय नहीं, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बगल में आने वाले घंटे के निशान को दबा दीजिए, जिससे मेरे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंचे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।